हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कार्बनिक यौगिकों का IUPAC नामकरण किस प्रकार किया जाता है। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि कार्बनिक यौगिकों के IUPAC नाम तीन भागों में विभाजित किए गए हैं, पूर्व लग्न, मूल शब्द और अनुलग्न। तो आगे हम देखेंगे कि इन भागों का नामकरण किस तरीके से करते हैं और इन भागों को मिलाकर किसी भी कार्बनिक यौगिक के नाम किस प्रकार से लिख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम पूर्व पूर्व लग्न को समझते हैं। तो हम किसी भी परमाणु या परमाणु के समूह को पूर्व लग्न के रूप में तभी लिखते हैं जब हम देखते हैं कि यह मुख्य श्रृंखला में उपस्थित नहीं है। यानी हम देख रहे हैं कि कोई परमाणु या परमाणुओं का समूह अगर मुख्य श्रृंखला में उपस्थित नहीं है तो उसका नाम हम पूर्व लग्न के रूप में लिखेंगे। तो हम देखते हैं कि ये पूर्व लग्न जो है कोई एल्किल समूह भी हो सकता है। यानी हम देख रहे हैं कि कोई एल्किल समूह है जो कि मुख्य श्रृंखला में नहीं है तो उस एल्किल समूह का नाम हम लोग पूर्व लग्न के रूप में लिखेंगे। एग्जाम्पल के रूप में हम देख सकते हैं कि ये कोई मेथिल समूह हो सकता है या फिर कोई एथिल समूह जो कि मुख्य श्रृंखला में नहीं है, उसको पहले हम लोग पूर्व लग्न के रूप में लिख लेंगे। या फिर हम देखते हैं कि कुछ क्रियात्मक समूह ऐसे होते हैं जो हमेशा पूर्व लग्न के रूप में ही लिखे जाते हैं। जैसा कि हम देखते हैं कोई हैलोजन हो, या फिर हम देख सकते हैं कि एनओ यानी नाइट्रोसो समूह हो, या फिर NO2 यानी नाइट्रो समूह हो, या फिर OR यानी एल्कॉक्सी समूह हो। तो ये सारे समूह जो है हमेशा ये सारे क्रियात्मक समूह हमेशा पूर्व लग्न के रूप में ही लिखे जाते हैं। इसके अतिरिक्त हम देखते हैं कि कुछ क्रियात्मक समूह ऐसे होते हैं जो अनुलग्न के रूप में लिखे जाते हैं, लेकिन जब हम देखते हैं कि हमारे पास यौगिक में एक से अधिक क्रियात्मक समूह है तो उसमें हम देखते हैं कि जिसकी वरीयता अधिक होगी उसको अनुलग्न के रूप में लिखेंगे और जिसकी कम वरीयता होगी उसको हम पूर्व लग्न के रूप में लिख देंगे। इसके बाद हम देखते हैं मूल शब्द का नामकरण कैसे करते हैं। तो ये कार्बन की संख्या पर निर्भर करता है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि अगर कार्बन की संख्या एक हो तो उसे हम मेथ कहेंगे, उसका नाम हम मेथ देंगे। अगर हम ये देखते हैं कि कार्बनिक यौगिक में दो कार्बन हो तो हम मूल शब्द एथ का प्रयोग करेंगे। तीन कार्बन के लिए प्रोप, चार के लिए ब्यूट, पाँच के लिए पेंट, छः के लिए हेक्स, सात के लिए हेप्ट, आठ के लिए ऑक्ट, नौ के लिए नोन और दस के लिए डेक शब्द का यूज़ करेंगे। इसके बाद हम अनुलग्न को देखते हैं तो अनुलग्न दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक और द्वितीयक। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि प्राथमिक अनुलग्नों का उपयोग कार्बनिक यौगिक में उपस्थित बंध के अनुसार किया जाता है। अगर हम देखते हैं कि कार्बनिक यौगिक में केवल एकल बंध उपस्थित है तो प्राथमिक अनुलग्न जो होता है एन होता है। अगर कार्बनिक यौगिक में द्विबंध उपस्थित है तो प्राथमिक अनुलग्न ईन होगा और त्रिबंध होने पे आइन होगा। जैसे कि मान लीजिए हमारे पास एक कार्बनिक यौगिक है जिसमें तीन कार्बन है और उसमें डबल बॉन्ड है, तो उसका नाम हो जाएगा प्रोप ईन। ठीक है, वैसे हम देखते हैं कि पाँच कार्बन है और उसमें ट्रिपल बॉन्ड है तो हम कहेंगे पेंट आइन यानी पेंटाइन हो जाएगा। तो इसी तरीके से हम प्राथमिक अनुलग्नों का उपयोग करेंगे। अब इसके बाद हम द्वितीयक अनुलग्न के रूप में प्रयोग किए जाने वाले क्रियात्मक समूहों को देख रहे हैं। तो ये समूह जो है अपने वरीयता के घटते हुए क्रम में रखे गए हैं। यानी हम देख रहे हैं कि जो सी डबल ओ एस समूह है, यानी कार्बोक्सिलिक समूह की वरीयता सबसे अधिक होती है। फिर उसके बाद हम देख रहे हैं कि उससे कम वरीयता का एस ओ थ्री एच समूह होता है, उससे कम वरीयता का सी डबल ओ आर समूह होता है और इसी तरीके से वरीयता के घटते क्रम में लिखे गए हैं। तो अगर हम देख रहे हैं कि मान लीजिए हमारे पास दो क्रियात्मक समूह दिए गए हैं, एक है सी डबल ओ एच और एक मान लीजिए ओ एच दिया गया है। इसमें हम देख रहे हैं दो क्रियात्मक समूह होने पे एक को हम पूर्व लग्न के रूप में लिखेंगे और एक को हम अनुलग्न के रूप में लिखेंगे। तो जिसकी वरीयता अधिक होगी उसको हम लोग अनुलग्न के रूप में लिखेंगे। यानी हम देख रहे हैं कि जो कार्बोक्सिलिक समूह है उसको अनुलग्न के रूप में लिखेंगे और ओ एच को हम लोग पूर्व लग्न के रूप में लिखेंगे। तो हम देखते हैं कि इन समूहों के जब हम अनुलग्न के रूप में उपयोग करते हैं तो नाम अलग होते हैं और इन समूहों को जब हम पूर्व लग्न के रूप में उपयोग करेंगे तो इनके नाम अलग होंगे। तो यहाँ पे जो नाम दिए गए हैं वो तब यूज़ किए जाएँगे जब हम इन योग इन समूहों को अनुलग्न के रूप में उपयोग करेंगे। जैसे हम देख रहे हैं कि सी कार्बोक्सिलिक समूह जो है अनुलग्न के रूप में यूज़ करने पे इसका नाम ओइक अम्ल होता है। यानी हम जो मुख्य मूल शब्द है, मूल शब्द के लास्ट में ओइक अम्ल जोड़ेंगे। ठीक है, इसको भी जोड़ लेंगे। पहले मूल शब्द लेंगे तो उसमें पहले हम लोग प्राथमिक अनुलग्न जोड़ लेंगे, देख लेंगे अगर सारे बंध एकल हैं तो इन जोड़ लेंगे, द्विबंध एक होगा या एक से अधिक भी है तब भी हम इन जोड़ लेंगे और त्रिबंध होने पे आइन जोड़ लेंगे। इसके बाद हम लोग इस वाले अनुलग्न का उपयोग करेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो भी हमारे पास समूह होगा उस हिसाब से हम अनुलग्न का उपयोग करेंगे। अब हम देख रहे हैं कि अगर यही समूह हमें पूर्व लग्न के रूप में लिखना पड़े तो उनके नाम क्या लिखेंगे। तो जैसे कि एन एस टू समूह है, इनका नाम अनुलग्न के रूप में एमीन है और पूर्व लग्न के रूप में हम देखते हैं इसका नाम एमीनो होता है। वैसे ओ एच को देखें तो इसका पूर्व लग्न के रूप में जो नाम है वो होता है हाइड्रोक्सी।
और सीओ समूह सामान्यतः ये अनुलग्न के रूप में ही यूज़ किया जाता है, इसका यूज़ पूर्व लग्न के रूप में नहीं होता है। सी एच ओ भी नॉर्मली नहीं होता है। और सी एन जो होता है नाइट्राइल, इसका हम देखते हैं पूर्व लग्न के रूप में नाम होता है साइनो। तो यहाँ पे हमने कुछ समूह देखे जो सामान्यतः पूर्व लग्न के रूप में उपयोग किए जाते हैं, तो उनके नाम देख रहे हैं। इसके अतिरिक्त इन सब के भी नाम पूर्व लग्न के रूप में क्या होते हैं ये सब बुक में दिया गया है। तो पेज नंबर 791 पे आप लोग ये देख सकती हैं और इस चार्ट को कंप्लीट करके अपनी कॉपी पे बना सकती हैं। अब आगे हम तत्वों की IUPAC naming देखेंगे। तो यहाँ यौगिकों की IUPAC naming देखेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास एक कार्बनिक यौगिक दिया गया है। तो सबसे पहले नाम लिखने के लिए हमें यहाँ पे एक मुख्य श्रृंखला का चयन करना होगा। मुख्य श्रृंखला इस प्रकार होनी चाहिए कि उसमें क्रियात्मक समूह भी आ जाए और वो श्रृंखला भी बड़ी हो। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हम श्रृंखला को कुछ इस प्रकार से लेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमारे श्रृंखला में तीन कार्बन आ रहा है और किसी भी तरीके से लेंगे तो हमें इससे अधिक कार्बन नहीं मिल सकता है। और हम देख रहे हैं कि इस श्रृंखला में हमारे पास क्रियात्मक समूह भी उपस्थित है। तो अब हम इसके बाद नंबरिंग करते हैं और नंबरिंग जो है कार्बन पे की जाती है और नंबरिंग केवल मुख्य श्रृंखला के कार्बनों पे ही करते हैं। नंबरिंग हम बाईं या दाईं साइड किसी भी तरफ से कर सकते हैं, लेकिन हम उस साइड से स्टार्ट करते हैं जहाँ जिस साइड से हम देखते हैं कि क्रियात्मक समूह निकट होता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये क्रियात्मक समूह है, इस साइड से ये निकट होगा, तो यहाँ पे हम नंबरिंग स्टार्ट करेंगे। ये वन, टू और थ्री नंबरिंग इस तरीके से हो जाएगी। तो हम देख रहे हैं कि सबसे पहले हमें पूर्व लग्न को लिखना होगा और पूर्व लग्न में हम देख रहे हैं कि ऐसे कोई समूह जो मुख्य श्रृंखला में नहीं है वो आते हैं। तो हम देख रहे हैं कि ये समूह मुख्य श्रृंखला में नहीं है तो इसको हमें पूर्व लग्न के रूप में लिखना है। तो ये समूह मेथिल है, तो हम लिखेंगे पूर्व लग्न, यानी सबसे पहले इसका नाम लिखेंगे मेथिल और इसकी पोजीशन भी लिखनी होती है, यानी ये किस कार्बन पे है। तो हम देख रहे हैं ये दूसरे कार्बन पे है, इसलिए यहाँ पे आगे हम लिखेंगे टू मेथिल, टू के बाद डैश करेंगे फिर मेथिल लिखेंगे। फिर इसके बाद हम पूर्व लग्न लिख चुके हैं तो मूल शब्द का चयन करेंगे। तो मूल शब्द में हम देख रहे हैं कि मुख्य श्रृंखला में हमारे पास तीन कार्बन है, इसको हम नहीं काउंट करेंगे। तो तीन कार्बन से हम देख रहे हैं कि हमारे पास मूल शब्द आएगा प्रोप, तो इसके बाद हम लिखेंगे प्रोप। यहाँ पे हम देख रहे हैं बीच में हमें कोई भी स्पेस नहीं देना है, तो ये प्रोप हो गया। उसके बाद हम अनुलग्न देखते हैं। तो अनुलग्न में हम देखते हैं प्राथमिक अनुलग्न में बंध को देखेंगे तो चूँकि सभी बंध एकल बंध हैं, इसलिए हम देख रहे हैं कि एकल बंध के लिए यहाँ पे एन वर्ड यूज़ किया गया है तो एन शब्द का यहाँ पे यूज़ करेंगे तो प्रोपेन हो जाएगा, इसी में हो जाएगा, ये प्रोपेन हो जाएगा। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें द्वितीयक अनुलग्न का उपयोग करेंगे तो इसमें C double O H group है और सी डबल ओ एच समूह का नाम है अनुलग्न के रूप में ओइक अम्ल। तो आगे हमें ओइक अम्ल जोड़ना है तो प्रोपेनोइक अम्ल लिख सकते हैं। और चूँकि हम देख रहे हैं कि हमें इसकी पोजीशन भी दिखानी है तो ओइक अम्ल पहले कार्बन पे है तो हम यहाँ पे दिखाएँगे, डैश लगाएँगे, वन लिखेंगे, फिर डैश लगाएँगे और फिर लिखेंगे ओइक अम्ल। तो हम देख रहे हैं कि जब भी हम नंबरिंग करेंगे तो हमें डैश लगाना होगा। अगर हम शुरू में लिख रहे हैं तो एक डैश से यहाँ पे हो जाएगा, लेकिन अगर हम बीच में कोई नंबर डाल रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि नंबर के दोनों ही साइड हमें डैश लगाना होगा। और अगर हम कभी दो नंबर एक साथ लिखेंगे तो दोनों के बीच कॉमा यूज़ करेंगे। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं इस यौगिक का नाम हो जाएगा two methyl propane one oic अम्ल। अगला हम देख रहे हैं कि ये कार्बनिक यौगिक है, इसका नामकरण करना है तो सबसे पहले हम सबसे लंबी मुख्य श्रृंखला का चयन करेंगे। तो हम देख रहे हैं अगर हम इस तरीके से श्रृंखला लेते हैं, जो कि हम देख रहे हैं श्रृंखला में जिस समूह पे जिस कार्बन पे क्रियात्मक समूह उपस्थित है उसको हमें मुख्य श्रृंखला में लेना आवश्यक है। तो इस कार्बन को तो लेंगे ही और हम देखेंगे कि हमें लंबी श्रृंखला भी बनानी है। तो अगर हम इस तरीके से श्रृंखला बनाते हैं तो हम देख रहे हैं कि हमारे श्रृंखला में चार कार्बन उपस्थित होगा। लेकिन अगर हम श्रृंखला को इस तरीके से बनाते हैं तो उस केस में हम देखते हैं कि यहाँ पे मुख्य श्रृंखला में पाँच कार्बन उपस्थित होगा। तो ये लंबी श्रृंखला है, इसलिए मुख्य श्रृंखला को हम इसी प्रकार लेंगे। इसके बाद इसमें नंबरिंग करेंगे तो नंबरिंग हम उस साइड से करते हैं जहाँ क्रियात्मक समूह पास होता है, यानी इस साइड से करेंगे, दोनों साइड से कर सकते हैं लेकिन पास इस साइड है तो इस साइड से करेंगे। तो ये वन और इसकी नंबरिंग हो जाएगी टू, थ्री, फोर और फाइव। तो हम देख रहे हैं कि सबसे पहले जो श्रृंखला में परमाणु, ऐसे परमाणु या परमाणुओं का समूह जो श्रृंखला में नहीं है उसको पहले हम उसका नाम लिख लेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो समूह है मेथिल समूह जो कि दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ है, और ये समूह दो कार्बन है इसलिए ये एथिल हो जाएगा। तो एथिल समूह, इन दोनों समूहों के नाम हम पहले पूर्व लग्न के रूप में लिखेंगे और उनकी पोजीशन के साथ, उनकी नंबरिंग के साथ। तो ये मेथिल है और ये एथिल है। मेथिल एम से स्टार्ट होता है और एथिल ई से। तो यहाँ पर हम अल्फ़ाबेट क्रम में लिखेंगे तो पहले हम देख रहे हैं कि ई आता है इसलिए एथिल का नाम पहले लिखा जाएगा और उसकी पोजीशन टू है तो ये हो जाएगा टू एथिल।
और उसके बाद हम मेथिल को लिखेंगे तो मेथिल का नंबर भी डालना है तो उसको डालेंगे two methyl, two ethyl, two methyl. तो हम देख रहे हैं कि सारे पूर्व लग्न जो लिखने थे हमने लिख लिए हैं। इसके बाद मुख्य श्रृंखला में हम देख रहे हैं कि पाँच कार्बन है और पाँच कार्बन से मूल शब्द पेंट हो जाएगा। तो इसके बाद हम जोड़ेंगे पेंट और इसमें हम देख रहे हैं चूँकि केवल एकल बंध है तो इसमें एकल बंध के लिए हम देख रहे हैं कि जो प्राथमिक अनुलग्न था वो यहाँ पे एन था, तो हम पेंट में एन जोड़ेंगे, यानी यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास पेंटेन, तो ये हो जाएगा पेंटेन। और हम देख रहे हैं कि इसके बाद अब द्वितीयक अनुलग्न में क्रियात्मक समूह का नाम लिखेंगे OH का, और OH का जो नाम है वो ऑल है और उसकी पोजीशन वन है, तो ये हो जाएगा पेंट वन ऑल। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इसका IUPAC name होगा two ethyl two methyl pente pentane one ol. अब अगला कार्बनिक यौगिक देखते हैं। तो इसमें भी हम सबसे पहले मुख्य श्रृंखला का चयन करेंगे और ऐसी श्रृंखला हो जिसमें क्रियात्मक समूह का कार्बन भी प्रेजेंट हो। तो हम देख रहे हैं कि हमारे पास ये सीधी वाली श्रृंखला ही सबसे लंबी श्रृंखला होगी, तो ये मुख्य श्रृंखला हो गई। नंबरिंग करते हैं इस साइड से one two three four five और सिक्स। तो हम देख रहे हैं कि नाम लिखने के लिए सबसे पहले हम लोग ऐसे परमाणु या परमाणुओं के समूह जो मुख्य श्रृंखला में उपस्थित नहीं है उनके नाम लिखेंगे। तो चूँकि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे दो क्रियात्मक समूह है और सी डबल ओ एच की जो वरीयता है वो अधिक होती है ओ एच से। हम देख रहे थे कि सी डबल ओ एच समूह जो था वो ऊपर था जबकि ओ एच नीचे था, तो ओ एच की वरीयता कम है, इसलिए यहाँ पे हम इसको पूर्व लग्न के रूप में लिखेंगे। अगर यहाँ पे ये समूह नहीं होता तो उस केस में इसी को हम अनुलग्न के रूप में लिख रहे होते हैं। तो पूर्व लग्न के लिए हम देख सकते हैं कि फोर्थ, फोर्थ पोजीशन पे मेथिल है और फिफ्थ पोजीशन पे भी मेथिल है और तीसरे पोजीशन पे हाइड्रोक्सी है। तो इनके नाम लिखेंगे। मेथिल जो है एम से स्टार्ट होता है और हाइड्रोक्सी एच से, एच से स्टार्ट होता है, तो एच पहले आता है तो हम इसका नाम पहले लिखते हैं। तो ये हो जाएगा थ्री हाइड्रोक्सी और फिर उसके बाद मेथिल का नाम लिखना है। चूँकि दो मेथिल हैं इसलिए दोनों के नाम एक साथ ही लिखे जाएंगे, बस हम डाई वर्ड यूज़ करेंगे, यानी यहाँ पे लिखेंगे डाई मेथिल। और पोजीशन हम देख रहे हैं फोर और फाइव है, तो फोर और फाइव दोनों नंबर हम एक साथ लिख लेंगे, बस कॉमा डाल के, और उसके बाद लिख देंगे दोनों का नाम एक साथ डाई मेथिल।
और तो हम देख रहे हैं सारे पूर्व पूर्व लग्नों के नाम लिख दिए गए हैं और हम देख रहे हैं मुख्य श्रृंखला में छः कार्बन है। छः कार्बन से हेक्स होता है तो यहाँ पे हो जाएगा हेक्स और जो कि सारे में एकल बंध है, इसलिए एन प्राथमिक अनुलग्न जोड़ा जाएगा तो ये हो जाएगा हेक्सेन। और इसके बाद हम देख रहे हैं द्वितीयक अनुलग्न में यहाँ पे सी डबल ओ एच के लिए ओइक अम्ल जोड़ना है तो इसके बाद हम डैश देंगे, फिर उसका नंबर लिखेंगे वन, फिर दोबारा फिर डैश देंगे और उसके आगे लिखेंगे ओइक अम्ल। तो इस प्रकार से इसका नाम हो जाएगा three hydroxy four comma five di methyl hexane one oic अम्ल। अब अगला कार्बनिक यौगिक हम देखते हैं, इसका IUPAC naming करेंगे। तो सबसे पहले सबसे लंबी मुख्य श्रृंखला लेंगे और ऐसी श्रृंखला जिसमें क्रियात्मक समूह का कार्बन भी प्रेजेंट हो। तो चूँकि हम देख रहे हैं क्रियात्मक समूह यहाँ पे सीओ है, कीट कीटोन समूह है, तो हम देख रहे हैं कि ये जो श्रृंखला होगी इस तरह से ये सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला होगी। लास्ट में सीएल जुड़ा हुआ है तो इसको हम लोग मुख्य श्रृंखला में नहीं लेंगे, क्योंकि हमने पहले भी देख लिया है कि जो हाइड्रोजन होते हैं वो हमेशा पूर्व लग्न के रूप में ही लिखे जाते हैं। तो हम देख रहे हैं कि पूर्व लग्न के रूप में सी एस थ्री को और सी एल को लिखना है। तो इसका नाम क्लोरो है और इसका नाम मेथिल है। तो क्लोरो यानी सी पहले आता है, तो इसकी नम, इसको हम पहले लिखेंगे। पहले नंबरिंग कर लेते हैं। नंबरिंग इस तरफ से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि अगर हम इस साइड से स्टार्ट करेंगे तो क्रियात्मक समूह जो है दूर हो जाएगा, इस साइड से ये पास है। तो ये one two three four five और सिक्स। तो अब हम नेमिंग करते हैं। तो पहले क्लोरो का, पहले इसका नाम लिखेंगे, इसका पोजीशन है वन, तो ये हो जाएगा वन क्लोरो। फिर इसके बाद मेथिल है, मेथिल का पोजीशन फाइव है, तो ये हो जाएगा फाइव मेथिल। और इसके बाद हम मूल शब्द को देखें तो छः कार्बन से हेक्स होता है, तो मेथिल के बाद हेक्स हो जाएगा, इसमें स्पेस नहीं देना है, हेक्स। और इसके बाद हम देख रहे हैं जो कि सारे बंद एकल बंद है, इसलिए एन जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हेक्सेन। और हमारा मुख्य जो यहाँ पे क्रियात्मक समूह है सी ओ, इसका नाम होता है अनुलग्न के रूप में ओन, तो इसको हम ओन लिखेंगे और पोजीशन भी लिखेंगे, तो ये हो जाएगा टू ओन, यानी IUPAC नेम होगा one chloro five methyl hex hexane two one. अब इसके बाद हम अगले कार्बनिक यौगिक का IUPAC naming देखते हैं। तो इसमें भी हम सबसे पहले सब मुख्य कार्बन श्रृंखला का चयन करेंगे, तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगी।
और इसमें हम देख रहे हैं कि यहाँ पे बी आर जो है ब्रोमीन एक हेलोजन है और ये पूर्व लग्न के रूप में लिखा जाएगा। तो इसका नाम हम लोग पहले लिखेंगे। पहले यहाँ पे हम नंबरिंग करते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि नंबरिंग जो है वो द्विबंध के अनुसार की जाएगी। द्विबंध जिधर से निकट होगा उस साइड से नंबरिंग करेंगे। तो हम देख रहे हैं नंबरिंग इस साइड से करेंगे तो पहले पोजीशन पे द्विबंध आएगा, फिर तीसरे पे आ जाएगा और फिर पाँचवें पे आ जाएगा। इस साइड से भी करेंगे तो पहले पे आ जाएगा, फिर तीसरे पे, फिर पाँचवें पे आएगा। तो सेम है, किसी भी साइड से नंबरिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि तीसरे पोजीशन पे ब्रोमो है तो इसके लिए हम लिखेंगे थ्री ब्रोमो। इसका नाम ब्रोमो रहेगा पूर्व लग्न के रूप में। और छः कार्बन से हेक्स होता है तो ब्रोमो के बाद हेक्स। और फिर हम देख रहे हैं कि द्विबंध उपस्थित है तो द्विबंध के लिए नाम होता है ईन। और चूँकि तीन द्विबंध है, इसलिए यहाँ पे हम ट्राई ईन का यूज़ करेंगे और उन सब के नंबर को हम एक साथ ही लिखेंगे। तो पहले हम देख रहे हैं पहले पोजीशन पे है, ठीक है, पहले और दूसरे के लिए दोनों के लिए द्विबंध है, लेकिन हम एक को ही लिखेंगे जो पास में होगा, जैसे हम इसको लिखेंगे। फिर इसमें भी हम देख रहे हैं दोनों पे ही है, लेकिन जो पास वाला है केवल उसी का नंबर डालेंगे, यानी वन थ्री फाइव फिर डैश कर देंगे ट्राई ईन, सारे ईन को एक साथ लिख दिया गया है ट्राई ईन। और अब हम देख रहे हैं कि इसमें कोई अन्य क्रियात्मक समूह नहीं है तो यही नाम इसका कंप्लीट हो जाएगा, यानी नाम होगा three bromo hex one three comma one comma three comma five tri ene. तो इसी प्रकार से आप लोग के बुक में जो IUPAC naming एग्जाम्पल में दिए गए हैं और जो एक्सरसाइज में दिए गए हैं उनको सॉल्व कीजिए, और जिसकी नेमिंग नहीं आ रही है वो आप लोग ग्रुप में पूछ सकती हैं।